नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों ऐसा देखा जाता है कि जादातर लोग अपने घरों में धनविर्दी करने के लिए छोटे छोटे उपाय करते हैं लेकिन पूरी जानकारी ना होने की वज़ा से उनका कोई भी उपाय गर में हर तरह की प्रगति के लिए वे समर्दी के लिए प्रति दिन पूजा पाट की जाती है दर्म गरंतों वेशास्त्रों में बहुत से छोटे-छोटे उपाय बताए हैं जिनका बहुत बड़ा महत्व है यदि इनका सही तरीके से पालन किया जाए तो व्यक्ति की जिंदिकी बदलते देर नहीं लगती पूर्ण नहीं हो पाता है दोस्तों अगर आपको अपने नोकरी में पदोनती चाहिए व्यापार में बिर्दी चाहिए और घर में धन्धानने चाहिए धन्दौलत चाहिए और भी जादा पैसा कमाना चाहते हैं तो ये उपाय सर्वोत्तम होते हैं इन उपायों से निश्चेत रूप से ही लाब मिलता ह लेकिन पूरी जानकारी ना होने के कारण आप जब उपाय करते हैं तो उनका फल नहीं मिलता है। इसलिए हम आपको अपनी वीडियो में बार बार कहते हैं कि आप वीडियो पूरा अंतर तक देखें और जै बजरंग बली कमेंट में आवश्य लिखें। दोस्तो किसी भी उपाय का पूर्ण फल प्राप्त करने के लिए भगवान के आशिर्वात की आवश्यक्ता होती है। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा भगवान का नाम जपना और कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बली लिखना आपके लिए बेहदी फलदाई है। दोस्तो कोई भी टोड़का अपना पूर्ण परभाव तभी दिखाता है जब आप इसे पूरी शरदा और विश्वास के साथ करें और पूरी जानकारी के साथ पूर्ण विदी विदान से करें। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि यदि आपको विश्वास है तो आपको पत्थर में भी भगवान दिखेंगे, लेकिन अगर आपको विश्वास नहीं है तो आपको साखसात अगर भगवान भी दर्सन दे दें तो आपको पत्थर समान ही लगेंगे, इसलिए किसी भी जान का ध्यान रखते हैं तो संपूर्ण रूप से आपको वे उपाय अपना फल अवश्य दिखाता है तो दोस्तों इसी परकार के उपायों की जानकारी अगर आप चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसा ही जब जायफल का उपयोग केबल जोति सास्तर में नहीं बलकि तंत्र सास्तर में भी बरपूर मातरा में प्रयोग किया जाता है क्योंकि जायफल से किये जाने वाले उपाये बहुती प्रभावशाली और शक्ती शाली होते हैं दोस्तों जो जायफल होता है ये एक तांत्रिक वस् दोस्तों अगर आप ब्यापारी हैं यानि कि बिजनिसमेन है और आप चाहते हैं कि आपके बिजनिसमें तरक्की हो बड़ोतरी हो आप लगातार अपने ब्यापार में हानी कर रहे हैं नुक्सान का सामना कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप और भी ज्यादा धन कमाएं तो इसके लिए आप अपने ब्यापार स्थल पर एक जोड़ी जाइफल यानि कि दो जाइफल को हल्दी का टीका लगा करके वहाँ पर कहीं चुपा कर रख दें, किसी कोने में रख दें, बस आप इस बात का ध्यान रखें कि वह कोना दक्षिन दिशा कर नहीं होना चाहिए, इसक इसके अलावा दोस्तों अगर आपको स्वपन में भूत प्रेट दिखाई देते हैं, डराबने सपने आते हैं, या फिर आपको लगता है कोई तंत्र बादा या भूत बादा आपके उपर करवाई हुई है, या पर किसी भी प्रकार से आप तंत्र बादा के या भूत आत्म प्रेट के बाधा में ग्रसित हो चुके हैं, तो इसके लिए आप एक जोड़ी जाइफल, यानि कि दो जाइफल को अपने सिराने रखकर के सोईए, तक ये के नीचे रख लें, और इसको रखके सोईए, भी प्रकार की तंतर बाधा वे बूत बाधा को, ये अपने अंदर को लेकर के चिंतित हैं, आप बहुत समय से प्रयास कर रहे हैं, लेकिन आपकी वे मनोकामना पूरी नहीं हो रही है, तो आप एक पीतल के छोटे से बरतन में, कोई भी छोटे से कटोरिय कुछ भी ले ले, और उसके अंदर जावितरी और जाइफल को डाल करके, आप अपनी एक पीतल के बरतन में जावितरी और जावितरी और जाइफल को डाल करके, आप बरगत के पेड़ के नीचे जब दवा आते हैं, तो बैस अद्रिश्य शक्ति आपकी समी मनोकामनाओं को पूर्ण कर देती हैं, दोस्तो अगर आप किसी काम पर जा रहे हैं, और आप चाते है कि आपका काम बन जाए, तो आप जाएफल को पीश कर इसका तलक लगा करके जाएं, आप जहां भी जाएंगे, सामने वाला व्यक्ति आपके वशीबुत होकर आपकी हां में हां मिलाएगा, और साथी जो भी आप काम करना चाते थे, कोई प्रोजेक्ट लेना चाते हैं, कु कि आपके घर में कोई ना कोई एक के बाद एक बीमार रहता है, यानि कि बीमारियों ने अपना घर और अपना डेरा आपके घर में बना लिया है, तो इस प्रकार की समस्याएं आप से दूर हो जाएंगी, इसके अलावा दोस्तों, अगर आप करजे से परिशान है, आप डा जाएफल और ग्यारा हल्दी की गाठें पिरोकर एक माला बना लें और गाय की गले में आप डाल दें, निश्चिती रूप से आपकी मनो कामना तो पूर्ण होगी ही, साथ ही सभी परकार की समस्याओं से भी आपको चुटकारा मिल जाएगा, दोस्तों, अंत में आपको बत अपने गर में जहाँ भी धन रखते हैं या फिर अपने परस में अपने पास रखें, दोस्तों, अब किसी बहुत ही महतवोँ़ काम के लिए घर से बाहर जा रहे हैं, तो आप इसे अपने साथ ले करके जाएए परस में डाल करके, अने ता आप इस अपने घर में भी रख स वहाँ पर रखते हैं तो वैस्तान कभी भी खाली नहीं होता है यानि कि घर में धन आने के सभी मार खुल जाते हैं दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बताया जाए फल से किये जाने वाले उपायों के बारे में अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें कमेंट बॉक्स में जैब बजरंग बली लिखें और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले इसे सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हम हरुज लाते रहते हैं ऐसे ही चबरदस वीडियो जिन से आप अपने जीवन को और जी सकते हैं एक स्टुक में जीवन तो दोस्तो आज की वीडियो में क्यावले तना ही कल फिर आफसर मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए दे में जादत धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिकना ना भूलें जैब जरंग बली